तो hello student, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं ओम का नियम, जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए प्रतियोगिताओं परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है और इससे हर साल क्वेश्चन आते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं ओम का नियम। देखिए, ओम का नियम सन अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में जर्मन के वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम ने एक चालक के सिरों के पर लगाए गए विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित आवेशों के बीच एक संबंध एक नियम के द्वारा व्यक्त किया। संबंध को एक नियम के द्वारा व्यक्त किया। इस नियम को ओम का नियम कहते हैं। देखिए, आइए देखते हैं ओम का नियम क्या है। इस नियम के अनुसार यदि किसी चालक के भौतिक अवस्था जैसे ताप आदि में कोई परिवर्तन ना किया जाए तो चालक के सिरों के बीच लगाए गए विभवांतर तथा उस चालक में प्रवाहित होने वाली धारा के अनुक्रमानुपाती होती है। एक बार और देख लेते हैं। इस नियम के अनुसार यदि किसी चालक के भौतिक अवस्था जैसे ताप आदि में कोई परिवर्तन ना किया जाए तो चालक के सिरों के बीच लगाए गए विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के अनुक्रमानुपाती होती है। ये इसको कैसे हम व्याख्या करेंगे देखते हैं। यदि किसी चालक के सिरों के बीच विद्युत विभवांतर V को प्रदर्शित करें तथा उसमें प्रवाहित होने वाली धारा को I से प्रदर्शित करें करते हैं तो ओम के नियम से V अनुक्रमानुपाती I, अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाने के लिए V R लगाएंगे, जहाँ V equal to R by I, जहाँ R एक ओम का नियतांक है, या इसे R equal to V बटा आई भी आई भी कर सकते हैं, तो या I equal to V by R। तो इस प्रकार ये ओम का नियम है। आप इसको पक्षांतर करके कभी प्रतिरोध प्रतिरोध का मान दिया जाएगा, कभी ओम का मान दिया जाएगा, इस तरह आप प्रतिरोध करके पक्षांतर करके इसका मान निकाल सकते हैं। तो thank you for watching this video. Take care friends, good luck, bye.